Hello traders and welcome to the studio. Members, H D F C bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड अपने प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL में सभी लोगों के साथ ये स्टॉक शेयर किया था। लेवल्स वगैरह क्या होंगे ट्रेड करने के, एग्जिट के, एक एक चीज़ हम शेयर कर रहे थे। आज से दो दिन पहले एक ट्रेड हमने आप लोगों के साथ और शेयर किया था बी एच ई एल का। बी एच ई एल का स्क्रीनशॉट यहाँ पर हम कोशिश करेंगे लगाने की। उस वीडियो को अगर नहीं देखा है, अगर नहीं देखा है आपने तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखो, क्योंकि दो ट्रेड करने के सिस्टम्स हमने बताए हैं और एक, एक जो एक्सपीरियंस है, थोड़ा सा एक्सपीरियंस हमने वहाँ पर अपना शेयर किया है, बहुत अच्छा लगेगा। आप वो वीडियो देखोगे तो बहुत कुछ सीखने को आपको उस वीडियो से मिलेगा। और लास्ट में दो सिस्टम्स बताएं, उन सिस्टम की प्रैक्टिस कर डालो, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। बढ़ते हैं आज के ट्रेड की तरफ। So H D F C bank का देखिए डेली टाइम फ्रेम पर ये जो ब्लैक वाली कैंडल है ये हमारी आज की मास्टर कैंडल थी। सेम लेवल के पास से बीस पैसे का फ़र्क था, सेम लेवल के पास हमने आज का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था H D F C bank का। और लास्ट सेशन में देखिए प्राइस ने उसी जगह से सपोर्ट्स लिए थे। यहाँ पर एग्जैक्ट फाइव जीरो के लेवल मार्क्ड है, सो थ्री ज़ीरो होना चाहिए बिकॉज मास्टर कैंडल का लो हमारा थ्री ज़ीरो का था। इसको फिक्स कर लेते हैं। ओके, सही है। बीस पैसे का जस्ट फ़र्क है, बफर नहीं है, फ़र्क है बीस पैसे का। लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं। सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने का बेसिक, एक जो बेसिक होता है ना, वो आज के वीडियो में हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे कि अगर इस तरह से आप लेवल्स को ड्रॉ करोगे, अपने प्री डिफाइंड एरियाज निकालोगे, उसके थ्रू अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। एक तरह से जो डिसिप्लिन की कमी होती है वो डिसिप्लिन हो जाएगी। जैसे आज के वीडियो में देखिए, आज का जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया एग्जैक्ट ही रेजिस्टेंस एरिया था। इस रेजिस्टेंस के पास से प्राइस कैसे नीचे की तरफ गिरा है, बार बार नीचे की तरफ गिरा है। और कल का सेशन जो रहा है प्राइस डाउन की तरफ डाउन मूव दिखाया, लो के बाद में आज अपसाइड में चला गया। और वैसे देखोगे तो ओवरऑल प्राइस अप ट्रेंड में है, क्योंकि एक दिन पहले के जो लो लगे थे वो डाउन साइड की तरफ थे, उसके बाद में जो लो लगे वो और अप साइड की तरफ फिक्स हो गए, मतलब लोज अप साइड की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। सो आज का ट्रेड भी सिंपल था और बी एच ई एल का जो ट्रेड किया था वो भी बहुत अच्छा, बहुत सिंपल सा ट्रेड था। बी एच ई एल का वीडियो तो आप देखिएगा एंड आज के वीडियो में हम ये एक चीज़ क्लियर करने की कोशिश करेंगे। सो यहाँ पर हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं and position book, order book open करेंगे। सो ऑर्डर बुक में देखिए ओवरऑल जो हमारी आज की क्वांटिटीज थी सेवन एटी फाइव क्वांटिटी के साथ आज का ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। और ग्रुप में जो हमने शेयर किया था वन सिक्स सेवन ज़ीरो पर हमें एग्जिट हो जानी थी। ये सेवन एटी फाइव क्वांटिटीज़ हैं। अच्छा, ये पूरा आप देख रहे होंगे कि दो ऑर्डर जो लगे हैं दोनों कैंसिल हैं। कैंसिल ऑर्डर कौन से हैं हमारे, एक तो स्टॉप लॉस का ऑर्डर है और एक वन सिक्स सेवन ज़ीरो पर हमने जो एग्जिट का लगाया था वो कैंसिल हो गया बिकॉज मार्केट उस जगह पर आई नहीं और फिर हमें फिर ब्रोकर ने बाहर निकाला तो दो चार रुपये का हमें लॉस हुआ उसके अंदर। तो फोर्थ जो ऑर्डर आप देख रहे होगे तो वही इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। जो फोर्थ सबसे ऊपर में आप ऑर्डर देख रहे हो one six six point eight zero के आसपास का हमारा ऑर्डर है, जहाँ पर मार्केट में बाहर निकाल दिया। तो हमने दो स्टॉप लॉस, एक स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया था, एक एग्जिट का ऑर्डर लगाया था, दोनों ही कैंसिल हो गए थे।
पोजीशन बुक में चलते हैं। ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है, आज के सेशन का टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ। एक डिसेंट सा, एक स्मार्ट सा प्रॉफिट है इंट्राडे सेशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि ओवरऑल जब स्टॉक्स को आप देखोगे ना तो मैक्सिमम ऑफ द स्टॉक कल के सेशन में और आज भी हमारी वॉच लिस्ट में जितने स्टॉक थे लगभग लगभग स्टॉक्स अपने साइडवे मूव दिखा रहे हैं। तो आजकल की जो मार्केट चली वो थोड़ी सी साइडवे मूव किया। अगर सही स्टॉक आपने नहीं पकड़ा, रिफ्रेश कर लेते हैं उसको एक बार, ओके, अगर सही स्टॉक आपने नहीं पकड़ा ना तो बहुत बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि फिर आप साइड में बैठ जाओगे। तो इसलिए एक टेक्निक ट्रेड करने का एक आपके पास जो लेवल्स होते हैं, एंट्रीज और स्टॉप लॉस के कंफर्मेशन से एक सिस्टम होना चाहिए जिसके थ्रू आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओ। बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। एच डी एफ सी बैंक की रीडिंग करेंगे हम लोग, डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग करेंगे और जितनी भी मार्किंग्स हैं हम सबको करेंगे रिमूव। देखिए यहाँ पर सबसे पहला आज की कैंडल मान के चलते हैं कि नहीं बनी है। अब यहाँ पर हम अपनी एक मास्टर कैंडल मार्क करेंगे जो कि ये ब्लैक वाली कैंडल है। अब रीज़न ये उठता है कि ये ब्लैक वाली कैंडल क्यों, बेसिक्स क्या होते हैं हमारे किसी भी चार्ट के ऊपर अगर हम सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं तो उसके बेसिक्स क्या होंगे। इसके पहले काफ़ी कह सकते हो कि लो पेस से है, बहुत एक जो बेसिक चीज़ होती है जो ए बी सी डी है, क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं मालूम है कि सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस बिल्कुल बिगनर लेवल पर हम वो समझाएंगे। अगर ये सारी चीज़ें आपको क्लियर तो आप स्किप भी कर सकते हो, वीडियो को स्किप करके थोड़ा सा आगे निकल जाओगे तो फिर रीडिंग हम लोग स्टार्ट कर दें। लेकिन नहीं मालूम है कि सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस है क्या, तो बहुत सिंपल, बहुत सिंपल लैंग्वेज में हम समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए ये जो कैंडल्स होती है ना, इनका अपना एक पैटर्न होता है चलने। अब ये पैटर्न्स लाइक कि प्राइस में up down up down up down लगा रहता है और ऐसे आप देखोगे लॉन्ग प्रोस्पेक्टिव से देखोगे तो मार्केट आपको हमेशा इस तरह से दिखाई पड़ती है मैक्सिमम ऑफ द स्टॉक्स में। वो कंपनियां नहीं कि जो बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही हैं, जो आइडियल कंडीशंस पर नहीं चल रही हैं, रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रही हैं और मैनिपुलेशंस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, न्यूज़ के बेसिस पर कोई भी स्टॉक, कोई भी कंपनी अपना स्टॉक अपसाइड में लेकर के चले, बहुत से ऐसे एग्जांपल आपको देखने को मिलेंगे। तो एक अच्छा, एक आइडियल कंपनी जो होती है और उस, उस कंपनी का जो स्टॉक होता है वो आपको लॉन्ग प्रोस्पेक्टिव से हमेशा ऐसे दिखाई पड़ेगा, बड़े टाइम फ्रेम पर देखोगे। और वैसे देखोगे तो फिर ये चला करता है, ये कुछ पैटर्न्स होते हैं। तो प्राइस जो होता है वो गिरता भी है, चढ़ता भी है, गिरता भी है, चढ़ता भी है, तो कम ज़्यादा हुआ करता है। अच्छा, इन पैटर्न्स में जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने आते हैं, जब ट्रेड एग्जीक्यूट करने आ रहे हैं तो देखिए काफ़ी सारे प्राइजेस हैं यहाँ पर बने हुए, जैसे कि एट एट ज़ीरो, नीचे चले आओगे आप, eight eight zero, eight six zero, eight four zero, eight two zero, eight hundred, seven eighty, seven sixty, ये कुछ प्राइस हैं। टेक्निकल टर्म में एक वर्ड यूज़ किया जाता है मार्केट के अंदर, वो है इंटरेस्ट। इंटरेस्ट से ही मिलकर के ऑप्शन चेन के अंदर वर्ड है open interest, O I dot. ये है क्या? इंटरेस्ट एक्चुअली शो करता है कि H D F C bank में नौ सौ रुपये पर बहुत सारे ख़रीदार हैं, नौ सौ रुपये पर बहुत सी बाइंग हो रही है। तो प्राइस क्या करता है ना, अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है, ये जैसे हमने एक मार्किंग कर दी आठ सौ, एट सिक्सटी पर, चलिए हमने एट सिक्सटी पर एक मार्किंग कर दी, ये प्राइस है हमारा एट सिक्सटी का। अब प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो कैसे जाएगा पता है?
यहाँ पर हमें मालूम है कि जो मूवमेंट्स हैं प्रोबेबिलिटीज़ आर वेरी हाई कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाएगा। अब यहाँ से मूवमेंट ये जो होता है ना कि 860 पर आकर के प्राइस ऐसा क्यों कर रहा है, यहाँ पर आकर के नीचे क्यों गिर जा रहा है, होता क्या है कि कई सारे ऑर्डर्स, कई सारे ऑर्डर्स आपके यहाँ पर लगे होते हैं। मान लीजिए कि 1 लाख क्वांटिटी के ऑर्डर यहाँ पर लगे हुए, 1 लाख क्वांटिटी के ऑर्डर्स लगे हुए हैं। प्राइस अप में जाएगा, फिर से फिर अप में जाएगा, फिर नीचे, फिर थोड़ा सा अप में जाएगा, फिर नीचे, फिर से अप में जाएगा, फिर नीचे। जब तक 1 लाख क्वांटिटीज के ऑर्डर फुलफिल नहीं हो जाएंगे एच डी एफ सी बैंक के अंदर, ये ऊपर नहीं जाएगी, जा ही नहीं सकती ऊपर। जैसे ही 1 लाख क्वांटिटीज के ऑर्डर फुल हो जाते हैं, मार्केट पैक कर लेती सारे के सारे ऑर्डर, तब यहाँ से मूवमेंट्स होते हैं अपसाइड। अच्छा, 1 लाख क्वांटिटी के ऑर्डर फुलफिल करने के लिए मार्केट ने ये जो यहाँ से जंप्स लिए ना डाउन साइड की तरफ बार बार, इसको आप मूव हो जाने के बाद देखोगे तो आपको लगेगा कि मार्केट यहाँ से गिरी है बार बार नीचे। अब मार्केट किसी भी एक पॉइंट से डाउन साइड की तरफ अगर मूवमेंट दिखा रही तो पता है क्या होता है, इसको रेजिस्टेंस बोला जाता है। कि 860 ये वो पॉइंट है कि जहां से मार्केट में बड़ा ऑर्डर लगा था। अब यहाँ पर बात ये नहीं है कि 860 हैवी क्वांटिटीज लगी हुई है, प्राइस के अंदर 860 पर इंटरेस्ट किसी एफ आई आई का, डी आई आई का कोई बड़ा प्लेयर है या ह्यूज क्वांटिटी उसके अंदर लगी हुई है 860 पर, तो यहाँ पर ऑर्डर फुल होगा, ऑर्डर फुलफिल होगा। इसके बाद में प्राइस फिर या तो हमारा अपसाइड की तरफ या फिर डाउन साइड, ये, ये चलता है। बट यहाँ पर 860 पर 1 लाख क्वांटिटीज का ऑर्डर फुल करने के लिए मार्केट ने जो हर्डल्स लिए ना, जो ऑर्डर फुलफिल हुए, यहाँ पर बन गया एक रेजिस्टेंस। अब यही चीज मान के चलिए हम लोगों ने सेल की, तो आप इसको जस्ट वाइस वर्सा कर दो कि 860 पर हमने 2-3 लाख क्वांटिटीज जितनी भी हमने रख दी है सेल करने के लिए, तो प्राइस क्या करेगा ना, अब यहाँ से जो भी होना प्राइस या तो नीचे चला जाए ऊपर। फिल करने से पहले जो मार्केट ने यहाँ पर हर्डल्स लिए ना, ये हो गया 860। प्राइस क्या कर रहा है, डाउन साइड की तरफ मूवमेंट कर रहा है। अगेन प्राइस 860 पर हमारा आ गया, स्टार्टिंग लेवल पर है ए बी सी डी। हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोगों बिल्कुल मैच्योर लेवल्स पर हो, काम करो तो ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी मालूम होगी। फिर से हम कह रहे हैं आप इसको स्किप कर सकते हो, आगे की तरफ निकल जाओगे, और नहीं तो अगर इसको समझना चाहते हो तो फिर आप समझ सकते हो। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, वापस से प्राइस उसी जगह पर आ गया और हमें पहले से मालूम है कि 860 एक इंटरेस्टिंग लेवल है, इंटरेस्ट यहाँ पर ज़्यादा है, चाहे वो बायर्स हो चाहे सेलर्स हो। ये मार्केट में, अ, मूवमेंट्स को देखते हुए, प्राइस एक्शंस को देखते हुए तय किया जाता है कि क्या हो सकता है। इस तरह से रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट फॉर्म हो। ओके, हम लोग क्यों सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस, सप्लाई या फिर डिमांड जोन्स इसको क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि ट्रेड करते समय इनका बड़ा यूज काफी हद तक हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए या फिर इन्वेस्टमेंट करने के लिए इनका सबका यूज करते हैं। प्राइस किसी एक जगह से बार बार अगर नीचे या फिर अपसाइड की तरफ जा रहा है ना, तो हमें मालूम है कि ये एरिया ऐसा है कि अगर हम इसको देखते रहेंगे और प्राइस का सेम लेवल पर अगर आने का हमने वेट किया तो यहाँ से हमें कैच करने के लिए एक अच्छा मूव मिल जाएगा। इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट होगा हमारा, ठीक है। अब यही रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट बनते हैं। आगे आप जितना भी पढ़ते चले जाओगे, जस्ट ये भी हमने जो बात आपको बता दी है इसका एक्सटेंशन ही मिलेगा, इससे अलग बात नहीं मिलेगी कहीं।
यही होता है सपोर्ट, यही होता है रेजिस्टेंस। जहाँ पर ज़्यादा इंटरेस्ट लोगों का होता है वहीं पर मार्केट आपको अक्सर सपोर्ट लेते, लेते हुए दिखाई पड़ेगी। समय के साथ साथ प्राइस का सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस चेंज होता रहता है। समय के साथ साथ ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स का उसके अंदर इंटरेस्ट चेंज होता रहता है। इंटरेस्ट का जो प्राइस होता है वो चेंज होता रहता है, ओपन इंटरेस्ट चेंज होता रहता है। यही 860 जिस तरह से बिहेव कर रहा है, हो सकता है प्राइस हमारा 950 के पास चला जाए तो 960 हमारा इंटरेस्ट पॉइंट बन जाए। अब यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट बढ़ने लग जाए हो सकता है लोगों के। समय के साथ साथ ये इंटरेस्ट चेंज होगा और जैसे जैसे चेंज होगा वही पॉइंट्स हमारे सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस बनने लगते हैं। अब आगे क्या आता है कि हम इनको आइडेंटिफाई कैसे करें, कौन कौन सी टेक्निक्स है, क्योंकि ये तो हम चलिए ड्राइंग और लाइंस बना करके बातों में आपको समझा रहे हैं तो बहुत ईजिली समझ जाओगे आप, लेकिन जब हम लोग मार्केट के अंदर काम करने जाते हैं तो इतना आसान नहीं है इन्हें समझ ले। ये देख रहे हैं ना, बड़ा टेक्निकल पड़ जाता है। अब इन्हीं टेक्निकल्स को ईजी बनाने का काम एक एक्सपीरियंस होल्डर का होता है। अगर आपको थोड़ा समय हुआ है, छः महीने, साल भर, दो साल, तीन साल हुए हैं ना, और कोई अगर मार्केट में आपसे ज़्यादा समय से काम कर रहा है तो यानी कि वो मार्केट को ज़्यादा समय से देख रहा है, तो कुछ ना कुछ उसके पास एक्सपीरियंस होगा। क्या उसके पास ऐसा एक्सपीरियंस है कि वो आपके काम को आसान कर दे और आप एक स्टेप और आगे बढ़ करके अपनी प्रैक्टिस करो, जिससे कि आपको ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करने में प्रॉब्लम्स उतनी ना फेस हो जितनी कि आपसे एक्सपीरियंस होल्डर जो काम कर रहा है उसको फेस हुई। अब यहाँ पर टेक्निक्स का हम लोग क्या यूज़ करते हैं सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस निकालने के लिए। अभी हमने बोला ना कि ड्राइंग्स में समझा देना बड़ा आसान होता है। अब यहाँ पर आप देखो सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस निकालो तो वो उतना ईजी नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा टफ हो जाएगा। एक लाइन अगर हमने ड्रॉ कर दी है तो प्राइस हो सकता है उसके ऊपर नीचे इस तरह से मूवमेंट आपको दिख। हमें किस तरह की मूवमेंट चाहिए, क्योंकि यही काम क्यों, अगर हमने कोई लाइन चार्ट के ऊपर डाल दी है, कोई लाइन अगर हमने ड्रॉ कर दी है और ऐसा मूवमेंट हो रहा है तो मज़ा नहीं। समझ के ना, बेसिक्स यही है। अब बात करते हैं कि how can we find perfect support and resistance level. Perfect नहीं बोल सकते, एक हाई प्रोबेबिलिटी का सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस एरिया हम लोग कैसे मार्क करेंगे, उसकी कुछ टेक्निक्स हम आपको, आपको बताएंगे। कुछ एक कैंडल्स होंगी कि जो मास्टर कैंडल बनती है, उस एक ये कैंडल्स ढूंढनी पड़ती है। उस एक कैंडल के अकॉर्डिंग आपको आगे कई दिन तक प्राइस उसी जगह पर मूव करता हुआ दिखाई पड़ सकता है, या फिर प्राइस अगर हमारा नीचे की तरफ गिर गया तो हो सकता है यहाँ पर जाए और अगेन फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाए और यहाँ से फिर प्राइस हमारा अगेन ऑर्डर्स फिल करने लग जाए और प्राइस फिर हमारा अपसाइड की तरफ चला जाए। इस तरह से एक कैंडल के थ्रू हम लोग लेवल्स ड्रॉ करते हैं। एक कैंडल, कोई सिंपल सी कैंडल पकड़ ली, उस कैंडल के हाई या लो के पास में प्राइस के मूवमेंट्स किस तरह के हो रहे हैं, इस तरह से हम लोग एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस एरिया निकाल लेते हैं। अभी एच डी एफ सी के अंदर हम लोग इसी टेक्निक का यूज़ करेंगे, है ना। इसके अलावा कोई एक कैंडल है एक्स वाई जेड, आप कोई भी कैंडल, हमें क्या करना होता है, हम इसका हाई और लो मार्क। अब इसमें हम लोग ये देखते हैं कि मार्केट आपकी मार्क्ड की हुई कैंडल्स पर किस तरह का मूवमेंट दिखा रहा है या फिर यहाँ पर प्राइस के मूवमेंट्स किस तरह के हो रहे हैं। एक एरिया ये बन गया, प्राइस अगेन नीचे की दिशा में आया और वापस से अपसाइड की तरफ जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी। फिर से इसकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग जितनी भी हो रही हैं हमारी एक पर्टिकुलर कैंडल्स के अकॉर्डिंग ही हो रही हैं। प्राइस फिर हमारा अपसाइड की तरफ चला गया और अगेन डाउन साइड की तरफ, बट जो क्लोजिंग है ये बॉडी के अंदर ही हो रही है, प्राइस इस रेंज के बाहर नहीं निकल। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पता है क्या हो जाएगा, हमारी सपोर्टिव या फिर मास्टर कैंडल जो बन जाती है, क्योंकि प्राइस इस रेंज के बाहर नहीं निकल। ये तरीके होते हैं, ये टेक्निक्स हैं, आगे चल करके जब आप काम करोगे ना तो आप इन टेक्निक्स का यूज़ करोगे। और एक जो बिल्कुल चाइल्डिश तरीका होता है ड्रॉ करने का, एरिया ड्रॉ करने का, वो बहुत सिंपल है कि आप इस तरह का एक पॉइंट मार्क कर लेते हो कैंडल्स को देखते हुए। अब ये जो आपने लाइन ड्रॉ की है, आपने देखा है कि प्राइस तो कुछ नहीं किया ब्लाइंडली, ये तो कोई भी कर लेगा ना, एक लेवल पर आकर के बार बार प्राइस रुक रहा है तो हमने उसको मार्क कर लिया, ये लो ये बन गया सपोर्ट। ये तो सबसे चाइल्डिश, चाइल्डिश तरीका हो गया मार्क। ये भी है, मदर्स, मदर कैंडल्स के अकॉर्डिंग मार्क कर सकते हैं। एक तो ये तरीका हो गया। इससे पहले भी जो पॉइंट्स अभी हमने बताए हैं कि एक कोई मास्टर कैंडल के अकॉर्डिंग हम लोग अपने एक लेवल एक एरिया मार्क कर लेते हैं। तीसरा H D F C bank, तो शुरुआत करते हैं हम लोग H D F C bank से। तो देखिए H D F C bank में हमने किस तरह से अपने सपोर्ट्स के एरियाज़ को मार्क किया। जैसे ये ब्लैक वाली कैंडल है हमारी, अब इस ब्लैक वाली कैंडल के अंदर हो रहे प्राइस के मूवमेंट्स को आप समझो। हमने इसका हाई एंड लो दोनों मार्क कर लिया। पढ़िए आप यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक ब्लैक वाली कैंडल वॉल्यूम्स को ऐड करते जाओ, एक ब्लैक कैंडल है, इस ब्लैक कैंडल के अंदर प्राइजेस के मूवमेंट्स हो रहे हैं। ब्लैक कैंडल, इसके अंदर प्राइस मूव कर रहा है, ये अप साइड की तरफ जा रहा है, ठीक है। यहाँ से वॉल्यूम्स हमको ठीक ठाक दिखाई पड़ रही हैं। अगेन देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, यहाँ पर वॉल्यूम्स हमको अच्छी दिखाई पड़ रही हैं। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट प्राइस अप साइड की तरफ, तो ऊपर की तरफ चला जाए ना। इसने इतना बड़ा गैप डाउन क्यों कर दिया? लास्ट कैंडल जो अपनी बनी है, ये वाली और ये ब्लैक वाली, इन दोनों में डाइवर्जेंस हो रहे हैं। इन डाइवर्जेंस को समझो। और ये मास्टर कैंडल ही सारा गेम कर रही है। इस एक कैंडल के बाहर निकलने में इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट की ज़रूरत हुई और प्राइस ने अगेन प्रीवियस कैंडल की रेंज के बाहर जाकर के अपनी ओपनिंग और क्लोजिंग कर दी। अगर प्राइस स्ट्रांग है तो ऊपर चला जाए, अगर वीक है तो नीचे चला जाए। जब तक प्राइस हमारा इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, ये क्वेश्चन मार्क एरिया के अंदर है। प्राइस वापस से इस ब्लैक वाली कैंडल के पास में क्यों है? क्यों इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के पास में प्राइस ट्रेड कर रहा है? क्या हम लोग इस तरह से इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि हमारी ये ब्लैक वाली कैंडल काफ़ी इंपॉर्टेंट कैंडल हो रही है? यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, यहाँ पर वॉल्यूम्स लगातार इसके अंदर इंक्रीज हो रही हैं और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकल रहा है। क्या किया था इसने, जो लास्ट कैंडल जिसने हमारा गैप डाउन लगाया था, ये वाली कैंडल, अगर आप इसका हाई मार्क कर लो और लो मार्क कर लो तो आपको क्या देखने को मिलेगा। हमने जैसे हाई मार्क कर लिया, लो मार्क, तो प्राइस लो के नीचे नहीं निकला है, ये देख रहे हैं। और प्राइस ने क्या किया, एक क्लोजिंग अप साइड की तरफ दिखाई, एक मूवमेंट अप साइड की तरफ आया और प्राइस वापस हमारी इस गैप डाउन की हुई कैंडल की रेंज के अंदर आकर के क्लोज हो। क्या आपको दिख रहा है कि प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है? अगर ये वीक होता है तो पता है क्या करता है, इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के नीचे जाकर के ट्रेड करता है। प्राइस ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अप साइड की तरफ निकलने की कोशिश की, बट क्योंकि सेलर्स ज़्यादा होंगे तो प्राइस हमारा नीचे की। ऐसे आप ओवरऑल देखोगे तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर प्राइस क्या कर रहा है ना, इसकी जो हाइज है ये अप साइड की तरफ शिफ्ट होते जा रहे हैं। जो सॉरी ऐसे आप डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो प्राइस पता है क्या कर रहा है, अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट करता चला। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ठीक है, ये फोर्थ। ओवरऑल जो हमारा मार्केट है पूरी तरह से ये स्टॉक, अब यहाँ पर थोड़ा सा बोरिंग होगा क्योंकि मार्किंग वगैरह है, अगर समझ में नहीं आ रहा है आपको तो जो हम लाइन्स ड्रॉ कर रहे हैं, जो बोल, बोल रहे हैं ना, ये सब बोरिंग लगेगा आपको, तो थोड़ा सा कंसंट्रेट होकर के समझिएगा, क्योंकि यही सारी चीज़ें कुछ आप मार्केट में काम करने जाते हो ना तो आपको डिस्टर्ब करती हैं, आपको लगेगा कि सब क्या है, फालतू की चीज़ें। ट्रेड करते हैं ना, क्योंकि ट्रेड करने से पहले इस तरह की रीडिंग्स आना मस्ट है, ज़रूरी होता है। नहीं करोगे आप तो ठीक है, आप ऐसे भी ट्रेड कर दो तो मार्केट ऊपर या नीचे तो चली ही जाएगी, बट वो एक तरह की गैम्बलिंग होगी। आप लॉस भी करो लेकिन एक रीडिंग कर लो, एक प्रोफेशनल वे में एक अच्छी तरह से प्राइस को रीड कर लो, समझने की कोशिश करो उसको। उसके बाद में जब आप लॉस करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील नहीं होगा। लेकिन आंख बंद करके बस मन हुआ रेड कैंडल देख ली शॉर्ट, ग्रीन कैंडल देख ली बाई, इस तरह से आप काम करोगे ना तो आप किसी नतीजे पर नहीं पहुंचोगे। आप अगले छः महीने तक ऐसे करते रहो, आपका डीमेट का जो बैलेंस है वो कम ही होता जाए, वो बढ़ेगा नहीं, फ्रस्ट्रेशंस अलग आएंगे। लेकिन जब इस तरह से काम करोगे तो बैलेंस कम नहीं होगा, I am sure आपका बैलेंस कम नहीं होगा। सीखोगे आप अलग, सीखते चले जाओगे। प्रोसेस एक, एक, एक प्रोग्रेस अगर करनी ना तो आपको इस तरह से रीडिंग्स करनी होगी। शुरुआत में टफ लगेगा लेकिन इट्स नॉट टफ, बहुत आसान है, ईजी है, समझने भर की देर होती है सिर्फ। अब ये जितनी देर हम आपको समझाने में लगा रहे हैं, क्या हमें समझने में इतनी देर लगी होगी? चार्ट को जस्ट एक मिनट भी हमें नहीं लग रहा कि हमने देखा होगा, यहाँ से समझ में आ जाती चीज़ें क्या हो रही हैं। अब volume को देख लो, प्राइस को देख लो, सिंपल हो जाता है ना। अब एक कैंडल है, एक कैंडल बनी हुई है, चलिए अब प्राइस इतने दिन से इस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। ये देखिए लास्ट सेशन में प्राइस क्यों ऊपर की तरफ चला गया, ऊपर की साइड में गया तो वापस से प्राइस हमारे इस रेंज के अंदर आ गया। अब अगर ये वीक है तो गिर जाए ना, इसको तो गिर जाना चाहिए, बट फिर ये अपसाइड की तरफ क्या, हम प्रीवियस से एक अपना स्विंग देख रहे हैं कि ये वाली एक कैंडल है और इस कैंडल के पास से सारे मूवमेंट्स चल रहे हैं, तो क्या इस कैंडल के अकॉर्डिंग हम अपना लेवल मार्क करके देख नहीं सकते हैं? ये हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट बन जाता है। ये रेजिस्टेंस मार्क करने के तरीके होते हैं। अब आप लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओ, आप देखो कि मार्केट कर क्या रही है। ओवरऑल हम देख रहे हैं ना कि प्राइस हमारा जो लोज हैं इनको अप साइड की तरफ शिफ्ट करता चला जा रहा है बार बार। ये देखिए, और लास्ट सेशन में क्या हुआ है कि प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखा और वापस से प्राइस हमारे रेंज के अंदर आ गया। हम देख रहे हैं कि प्राइस के अंदर हाइज लग रहे हैं, ये अप ट्रेंड में है और लास्ट सेशन में इसने गैप डाउन किया और नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी। बट मार्केट चलने से पहले 1653 का ये लेवल है, हम जिसको Master कर रहे हैं, हम इसको रीड कर रहे हैं। अब यहीं से मार्केट के अंदर अगर इसको गिरना है तो ये गिर जाएगा, नहीं तो फिर यहाँ से अपसाइड की तरफ चला जाएगा। ओवरऑल हमें मालूम भी है कि प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है, तो अब आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आकर के देखो कि क्या मूवमेंट्स चल रहे हैं। प्राइस ने देखिए क्या किया है, इसी जगह पर इसने रेजिस्टेंस लेने स्टार्ट कर दिए, हो रहे ना, इसने रेजिस्टेंस लिए।
हमने इसी जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया 1653.50 स्विंग्स पर अपने स्टॉप लॉसेस टारगेट क्या था? 1670 हमारा टारगेट, और एग्जैक्ट एरिया तक 1670 तक मार्केट गई है। यहाँ से सबको बाहर निकलवाया, खुद यहाँ से बाहर नहीं निकल पाया तो फिर हमको ब्रोकर ने बाहर निकाला, तो दो चार रुपये का जो थोड़ा बहुत लॉस था फिर वो हम लॉस लेकर के निकले। ये ओवरऑल हमारा। इसके बाद में देखिए कोई भी एक दूसरा स्टॉक, इस तरह से आप कैंडल्स को रीड करते हो और ये तरीके होते हैं सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस को निकालने के। आप आवरली टाइम फ्रेम पर आ जाओ, हाफ एन आवर के टाइम फ्रेम पर आ जाओ, डेली टाइम फ्रेम पर आ जाओ, किसी भी टाइम फ्रेम पर काम करो। आवरली टाइम फ्रेम थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पड़ता है। इस सिस्टम को अगर हम लोग यूज़ करते हैं आवरली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग, जैसे एक नॉर्मल सा जब भी हम लोग कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो वो दो ही तरह का होता है, या तो वो ब्रेक आउट होगा या तो वो ब्रेक इन होगा। अगर आपके द्वारा ड्रॉ किए गए किसी भी रेंज के बाहर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो वो ब्रेक आउट साइड कहलाता है, चाहे वो अप साइड में जाए, और अगर डाउन साइड की तरफ गिरता है तो वो ब्रेक डाउन हो। और अगर आपने कोई रेंज ड्रॉ की और प्राइस आपकी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो वो ब्रेक इनसाइड होता है, मतलब कि प्राइस रेंज के अंदर ही टूटता है। इन दो के अलावा और कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन होता नहीं है। आप इन्हीं को ट्रेंड लाइन के थ्रू ऐड कर दो। जब किसी भी एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरेगा तो ये ब्रेक डाउन होगा, और अगर प्राइस आपके ट्रेंड्स को फॉलो करते हुए वेबसाइट की तरफ जा रहा है तो ये ब्रेक इनसाइड। और सेम चीज़ यहाँ पर भी होगा। अब इसमें करना क्या होता है कि कोई भी एक रेंज, कोई लेवल आपने ड्रॉ कर लिया। अब इसमें करना क्या होता है कि कोई भी दो लाइंस आपने ड्रॉ कर ली। अब ज़रूरी नहीं है कि एक ही स्टॉक में आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों मिल जाए, ऐसा बहुत कम होता है। तो कोई भी लेवल अगर आप ड्रॉ करोगे तो उसमें हो सकता है कि आपको या तो रेजिस्टेंस मिले, मैक्सिमम में यही होता है, या तो फिर आपको सपोर्ट्स मिले। लेकिन कुछ चार्ट्स आप ऐसे भी देखोगे जिसमें दोनों एरियाज होते हैं। अब जहाँ पर भी जिन भी चार्ट्स में आपको support and resistance एक साथ दिख जाए ना, तो आप क्या करते हो कि उसको ब्रेक इन साइड की तरफ ट्रेड करते हो। जब तक प्राइस आपकी रेंज के बाहर नहीं निकल जाएगा तब तक हम इसको ब्रेक इन साइड ही ट्रेड करेंगे। अब सेम चीज़ आपकी सपोर्ट्स पर, जब तक प्राइस आपका आपकी रेंज के बाहर नहीं निकलेगा हम हमेशा यहाँ से बाई करते हैं, और जैसे ही प्राइस आपका ब्रेकआउट कर देगा नीचे की तरफ तब हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग्स करना स्टार्ट कर। कुछ कंफर्मेशंस होती हैं लाइक कि आपके E S T, entry, stop loss and targets, ये हमें आइडेंटिफाई करने होते हैं, इनका कंफर्मेशंस लेना होता है। आई होप कि ये क्लियर हुआ होगा। तीन नंबर का क्या यूज़, तीन नंबर का यूज़ हम लोग करते हैं कि जब प्राइस आपका लो लो एंड लो एक ही लाइन पर तीन बार टच होता है किसी भी पर्टिकुलर एक डायरेक्शन से आते हुए, तो यहाँ पर हम लोग एक तरह से ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं। ट्रेंड आइडेंटिफाई से हमारा मतलब ये है कि फोर्थ टाइम जैसे ही प्राइस आपका उस एरिया से टकराता है जहाँ पर ये पिछले तीन बार से टकरा चुका है, जैसे कि वन टू और ये थ्री, तीन बार रेंज से टकराया है, जाने दो अपसाइड की तरफ। फोर्थ टाइम जैसे ही ये नीचे की दिशा में आएगा हम लोग यहाँ से बाइंग करते हैं, सेलिंग नहीं करते, यानी कि ब्रेकआउट ट्रेड नहीं करेंगे, हम इसको फिर से ब्रेक इन ही ट्रेड करेंगे। जैसे प्राइस आपका एक दो तीन बार आया ना, जाने दो। जैसे प्राइस फोर्थ टाइम यहाँ से टकराएगा हम लोग इसके अंदर से ब्रेक इन ट्रेड करते हैं, ब्रेकआउट ट्रेड नहीं करेंगे। तो ये तीन नंबर का यूज़ होता है। किसी भी एक लेवल से प्राइस आपका थर्ड टाइम तीसरी बार टकरा रहा है तो फोर्थ टाइम में हम उसको सेम डायरेक्शन के साथ ट्रेड करते हैं। अगर प्राइस ऊपर की तरफ निकल जाए तो फिर निकल जाए, उससे हमें मतलब नहीं, जा सकता है, बेशक जा सकता है, लेकिन प्रोबेबिलिटीज़ बहुत होती हैं कि प्राइस आपका सेम रेंज में इनसाइड ट्रेड एग्जीक्यूट कर दे। इतनी सी चीज़ याद रखिएगा। अब देखिए एक चीज़ और, हम लोग मान के चलिए लोअर टाइम फ्रेम पर जा रहे हैं और price high high highs highs लगा रहा है और यहाँ से प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर रहा है। अगेन देखिए प्राइस हमारा फिर से अप साइड की तरफ चला गया और फिर से डाउन साइड की तरफ आ गया, फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया एंड अगेन प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया। ये क्या कर रहा है पता है, एक तरह से हम लोगों को higher high and higher lows की फॉर्मेशन फॉर्म करके दिखा रही है market. Highs lows highs lows highs and lows. एक नॉर्मल वे क्या होता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का कि जैसे कि low higher high higher lows लग रहे हैं, जैसे जैसे फॉर्म हो रहे हैं, हम लोग यहाँ से फिर से बाई साइड की तरफ जाने की कोशिश करते हैं क्योंकि मार्केट अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए आ रही है। बट कई बार आपने देखा होगा कि प्राइस में जैसे ही आप बाई करो प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिरना स्टार्ट कर देता है और जो हायर हाई हायर लोज लग रहे थे अब अचानक से इसके अंदर lower lows and lower highs लगने स्टार्ट हो जाते हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है? कुछ मिस्टेक्स होती हैं कि जो कि एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस ड्रॉ करने में हम लोग अक्सर करते हैं। हम किसी एक ही टाइम फ्रेम को देख रहे हैं, हम मल्टी टाइम फ्रेम सिस्टम का यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये एक ही टाइम फ्रेम आपका फाइव मिनट भी हो सकता है, फिफ्टीन मिनट्स भी हो सकता है। ज़रूरी है कि हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर भी जाकर के अपनी एक बार मार्किंग कर लें। हो सकता है कि price higher high higher lows करते हुए वेबसाइट की तरफ तो गया है, बट डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर कोई एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट हो कि प्राइस उस एरिया से टकराया है, क्योंकि ये डेली टाइम फ्रेम है, हायर टाइम फ्रेम है। सो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एरिया होगा अगर हम इसको कंपेयर करेंगे अपने इन लोअर टाइम फ्रेम से जहां पर प्राइस हायर हाई और हायर लोज फॉर्म कर रहे हैं। तो नो डाउट प्राइस जैसे इस एरिया पर जाएगा यहाँ से प्राइस के अंदर आपको रिवर्सल्स देखने को मिलेंगे। प्राइस में हायर हाई हायर लोज के साथ आप देखोगे अचानक से फिर प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिरने लगेगा। तो यहाँ पर हमें अवेयर हो जाना चाहिए। जब तक प्राइस हमारी इस लाइन को ब्रेक करके अप साइड की तरफ नहीं चला नहीं चला जाएगा तब तक हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते।
और ये किसी भी तरह से जब हम लोग अपनी लेवल मार्किंग कर रहे हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले, तो हमें बहुत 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 ज़्यादा यहाँ पर ध्यान रखना होता है। सिर्फ एक दो लाइन डाल देने से चार्ट्स के ऊपर वो सपोर्ट या रेजिस्टेंस नहीं बन जा रहा है। सिर्फ दो लाइन डाल देने से हमारे ट्रेड एग्जीक्यूट करने का पॉइंट ऑफ एग्जीक्यूशन नहीं बन जा रहा है, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट नहीं बन जा रहा है। ये छोटी छोटी चीज़ें जिसका कि हम लोग विशेष ध्यान रखते हैं जब भी कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाते हैं। तो तीन चीज़ें बताई हैं, अभी इन तीनों चीज़ों को हम लोग चार्ट्स के ऊपर देखने की कोशिश करेंगे, बिकॉज ये जो पॉइंट्स हम आज के दिन आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं ना, बहुत हेल्प कर जाएंगे आपकी। अब जैसे अब जैसे जस्ट डायल का चार्ट है, जस्ट डायल के अंदर मार्किंग कीजिए, कैसे हम लोग मार्क करेंगे, ये सिर्फ पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क होगा। वन टू और ये थ्री, देखिए ये एक रेंज है। आप देखोगे कि प्राइस इसी जगह से, जो लेवल अभी हमने ड्रॉ किया है, इसी जगह से प्राइस आपका सपोर्ट ले रहा है अगेन एंड अगेन। ये मूवमेंट हो चुकी है ना, जो मूवमेंट्स हो चुकी हैं उनसे जो होने वाले मूवमेंट्स हैं हमें क्या उसका अंदाज़ा लग सकता है कि प्राइस इस एक जगह से ही बार बार अपसाइड की तरफ जा रहा है। अगेन जब प्राइस आपका इस जगह पर आए, अपने कंफर्मेशन लो ना बाइंग के, इससे अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह आपको क्या मिलेगी? आपको कुछ इसमें दिमाग लगाना है। सिर्फ नेकेड आई से आपने एक ऐसा एरिया मार्क कर लिया जहां से प्राइस ने बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टेशन दिखाई है, आपके लेवल को प्राइस ने उतना ही ज़्यादा रिस्पेक्ट किया है। आप सेम जगह से ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हो। अब ये आपका कोटक महिंद्रा बैंक का चार्ट है, इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, पूरा रेंज बाउंड चल रहा है। अभी देखिए हो सकता है आपको दिख ना रहा हो, बट जैसे ही हम मार्किंग कर देंगे ना, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि प्राइस ये किस तरह से एक साइड मूवमेंट में चल रहा है और एक बॉक्स फॉर्म कर रहा है इस तरह का। अगेन एंड अगेन प्राइस आपका एक ही लेवल पर टच हुआ है, ये आपका रेजिस्टेंस बन गया एंड ये बन जाएगा आपका सपोर्ट पॉइंट। अब देखिए क्या हो रहा है, अगर हम इन रेजिस्टेंसेस को मार्क कर लेते हैं तो प्राइस आपको एक बॉक्स के अंदर ट्रेवल होता हुआ दिखाए। तो जब जब प्राइस आपका आपके रेजिस्टेंस पर आएगा, आप हमेशा यहाँ से सेलिंग करते हो। अब पूरी पिक्चर क्लियर हो गई। प्राइस देखिए इस जगह पर आ रहा है, डाउन, फिर से आ रहा है, फिर से गिर गया, अगेन अप साइड की तरफ। अब प्राइस अगर यहाँ पर नहीं गया तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। अगर हमारे पास ट्रेड एग्जीक्यूट करने के सेम एरियाज हैं तो हम ट्रेड नहीं कर पाएंगे। फिर से प्राइस देखिए आपको नीचे की तरफ आ गया, अगेन हम यहाँ से बाइंग करेंगे, फिर से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, फिर से हम सेलिंग कर देंगे। अब हम ये क्यों कह रहे हैं कि हम सेलिंग कर देंगे या बाइंग कर देंगे, चार्ट तो चल चुके हैं ना, प्राइस आपका एक रेंज में है। वैसे जितने भी वीडियोस आप देखते हो कि हम अपलोड करते हैं वो सारे रनिंग मार्केट के होते हैं, लाइव मार्केट के होते हैं। लेकिन अब ये जैसे कोटक का चार्ट है, प्राइस हम देख रहे हैं कि एक रेंज के अंदर ट्रेवल कर रहा है। जब तक प्राइस हमारी रेंज के बाहर नहीं जाएगा तो हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग कर ही नहीं सकते ना, हम तो सिर्फ बाइंग करेंगे। तो जब तक प्राइस हमारा रेंज के अंदर है, हम लोग यहाँ पर सिर्फ अप साइड से सेलिंग, सेलिंग और डाउन से बाइंग, यही मूवमेंट करते हैं।
प्राइस जब तक हमारी रेंज के बाहर नहीं जाएगा ना, हम लोग इसके अंदर बाइंग करेंगे ही नहीं, सिर्फ वेट करेंगे कि प्राइस हमारा हमारी इस रेंज के पास में हम लोग शॉर्ट सेलिंग कर देंगे। कोटक, कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर आप यहाँ से प्राइस आपका रेंज में है ना, आप सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग के लिए देखोगे मंडे के सेशन में आप देख लेना कोटक महिंद्रा बैंक अगर प्राइस रेंज के बाहर नहीं गया और इसने आपको आपकी रेंज के अंदर सपोर्ट्स के ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ दिखा दिया, आप सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करोगे, ये तय है। इसी में एक और एग्जांपल हमको मिल रहा है, जो चीज़ अभी हम आपको बता रहे थे कि price higher highs and lower lows form कर रहा है। ठीक है, एक तरह से आप देखो तो प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा है, एक अप मूव दिखा रहा है, highs lows highs lows highs lows, again देखिए हाई है ना, फिर से low, high low highs lows highs, क्या हो रहा है, एक अप मूव, प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है। लेकिन अब यही चीज़ देखते हुए अगर हम लोग इसको बाई कर लेंगे तो कितना डेंजर हो जाएगा ये, क्योंकि प्राइस हायर टाइम फ्रेम पर, आवरली टाइम फ्रेम पर, और ये जो मूवमेंट है आप फाइव मिनट पर देखोगे तो ये और अच्छी मूवमेंट्स आपको दिखाई पड़ेंगी। फाइव मिनट पर चलिए चलते हैं कोटक महिंद्रा बैंक और फाइव मिनट का टाइम फ्रेम देखिए फाइव मिनट पर कितना अच्छा ये अप ट्रेंड हमको शो कर रही है, लेकिन हमें नहीं मालूम है कि आवरली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर रेजिस्टेंस है। आप क्या करोगे, आप तो बाइंग ही करोगे ना, क्योंकि प्राइस ओवरऑल तो आपका अप मूव दिखा रहा है इस तरह से, और यहाँ पर जाकर के आप फिर ट्रैप हो जाओगे। तो जब भी हम लोग सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस ड्रॉ कर रहे हैं तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखते हैं कि हम लोग जहाँ पर एरियाज़ को ड्रॉ कर रहे हैं, क्या ऐसा तो नहीं कि हायर टाइम फ्रेम पर वहाँ पर कोई अनएक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पड़ा हो जिसके ऊपर हमारी नज़र ना पड़ी हो। तो लोअर टाइम फ्रेम पर आप चाहे जितनी मेहनत करो, अपने लेवल्स ड्रॉ करो, वो फेल हो जाने हैं आखिरी में। तो जब हम देख रहे हैं कि प्राइस अपना हायर टाइम फ्रेम के एक अच्छे खासे रेजिस्टेंस के पास में है, तो यहाँ पर कुछ और सोचना नहीं होता, हम लोग सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही करते हैं इस जगह से। हाँ, बाइंग करेंगे जब प्राइस हमारा लेवल के ऊपर जाकर के ट्रेड एग्जीक्यूट। इस तरह से जितने भी एग्जीक्यूशन आप करोगे, जो भी लेवल ड्रॉ करोगे, एक बार उसको रीचेक ज़रूर कर लेना होता है। डॉक्टर लाल पैथलैब का चार्ट है, यहाँ पर हमने अपनी रेंज ड्रॉ कर, हमें ये देखना है कि प्राइस हमारी रेंज पर कितनी बार टकराया है, कितनी बार टच हुआ। सिर्फ काउंटिंग करनी है और आपको ये मालूम होना चाहिए कि फर्स्ट टाइम में हम लोग सिर्फ सेम डायरेक्शन में ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं। वन, अगेन अप साइड की तरफ मार्केट गई, सेकेंड अगेन प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, थर्ड, फोर्थ टाइम कुछ नहीं, सिर्फ आप बाइंग करोगे और हम वेट करते हैं कि प्राइस हमारा हमारे लेवल पर टच हो। कहीं अगर अप साइड की तरफ जा रहा है या मूवमेंट्स भी हो रहे हैं डाउन साइड के, तो गिरने दो। एक चीज़ तय है कि हम लोग यहाँ से बाइंग नहीं करेंगे, यहाँ से बाइंग नहीं करेंगे, यहाँ से सेलिंग भी नहीं करेंगे, ना ही इस रेंज के नीचे और ना ही इस रेंज के ऊपर हमें कुछ नहीं करना है। सिर्फ अपनी रेंज के पास में काम करना है और बाइंग साइड की तरफ ही काम करना है। आपके पास आपका पॉइंट ऑफ एक्शन तय है, आपके पास आपके डायरेक्शंस तय हैं। अब इसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा साइंटिस्ट बनने लगोगे ना बैठ करके कि ये भी कर लें, वो भी कर लें, फलाना इंडिकेटर लगा लें, ये भी देख लें, सब कुछ देख लें, तो फिर आप करते रहो बैठे बैठे। आगे की तरफ जैसे ही मार्केट बढ़ती चली जाएगी, हम लोग देख रहे हैं कि टच हो, बस ये एक बार जैसे तैसे लेवल पर टच हो जाए। यहाँ पर देखिए ये हुआ मूवमेंट, सिर्फ ये हमें देखना है कि प्राइस इस जगह पर टच होना चाहिए और जैसे ही यहाँ पर प्राइस आएगा ना, हम लोग यहाँ से बाइंग्स एग्जीक्यूट करते हैं। बहुत मुश्किल होता है कि प्राइस फिर फोर्थ टाइम में नीचे की तरफ चला जाए। हालांकि इस जगह पर हमें हमारे कन्फर्मेशंस चाहिए होते हैं और वो दो तरह के होते हैं, एंट्रीज, स्टॉप लॉसेस के कन्फर्मेशंस। यहाँ से हम लोग अपने एंट्रीज के कन्फर्मेशंस लेंगे एंड देन ट्रेड एग्जीक्यूट कर। आई होप कि क्लियर हुआ होगा। अब आगे बढ़ते हैं ड्रॉ करने के। यहीं आप दूसरा स्टॉक देख लो, जैसे हीरो मोटोकॉर्प है। अब इसके अंदर हमें निकालना है रेजिस्टेंस। कैसे निकालेंगे? एकदम सिंपल, कुछ नहीं करना है। हम लोग इस तरह से दो लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं बफर के लिए। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ये हमने रेजिस्टेंस पॉइंट मार्क कर लिए और सपोर्ट पॉइंट्स मार्क कर लिए। रेजिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, अभी अभी क्लियर हुआ ना कि प्राइस में यहाँ पर कुछ ऑर्डर्स लगे होंगे, वो ऑर्डर्स फिल हुए, प्राइस नीचे की तरफ गया, यहाँ पर बाइंग्स के ऑर्डर लगे होंगे ना, जब तक वो बाइंग्स के ऑर्डर फिल नहीं होंगे तब तक मार्केट ऊपर थोड़ी ना जाएगी। जब तक प्राइस यहाँ पर फिल होने के लिए जितना भी टाइम इसने लगाया, एक घंटे, दो घंटे, एक दिन, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, जब तक फिल नहीं होंगे तब तक यहाँ पर रेजिस्टेंस बनते रहेंगे। और जैसे ही रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तो ये रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस। और अगेन देखिए रेजिस्टेंस बिकम्स, अभी रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट में कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इस तरह के कई बार आप देखोगे कि रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट्स के जो फॉर्मूलाज हैं वो कई बार फेल भी होते हैं। तो हमें ये भी समझना चाहिए कि ये फेल हो कब रहा है। ऐसे अगर हम लोग एक एक पॉइंट पढ़ाते रहेंगे ना तो हो सकता है फिर पूरी रात कम कम पड़ जाएगी। तो अभी जिस टॉपिक पर हैं उसी पर रहने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ ना, सिंपली हमने सिर्फ दो लाइन पुट की, सिर्फ दो लाइन पुट, और हमें एक एरिया मिल गया ट्रेड एग्जिट। अब हीरो मोटोकॉर्प में देखिए पिछले तीन दिन से, तीन चार दिन से प्राइस एक ही जगह पर रुका हुआ है, बन गया, ये रेजिस्टेंस हो गया, ये आपका रेजिस्टेंस पॉइंट है। मार्केट पिछले तीन चार दिन से एक ही जगह पर आकर के बार बार नीचे गिर रही है। कल क्या हो सकता है, अगर ये स्ट्रांग है तो अप साइड की तरफ जाएगी, यहाँ से सपोर्ट लेकर के प्राइस अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा और ऊपर निकलेगा, और नहीं तो फिर इसी जगह से प्राइस नीचे की दिशा में आ जाएगा। कल हीरो मोटोकॉर्प के अंदर देखिएगा और आपको लेवल्स हमने मार्क करके दे दिए हैं, जो एरिया है यहीं से, और मे बी चांस है, हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ निकलेगा, बाइंग का व्यू बना करके हीरो मोटोकॉर्प को देखिएगा, कल रिजल्ट आपके सामने होगा। ये बहुत सिंपल सी ट्रिक होती है रेजिस्टेंस को ड्रॉ करने की। अब कोई दूसरा आइडिया निकाल लो, जैसे हिंडाल्को है। चलिए अब हिंडाल्को के अंदर हम आपको बोल दें कि लेवल्स ड्रॉ करके दो हमें, रेजिस्टेंस निकाल करके दीजिए, तो सिंपल, हमें कुछ नहीं आता है, हमें भी ज़्यादा ना तो कैंडल्स रीड करनी आती ना कुछ आता है। नेकेड आई से सिर्फ आप ये देखिए, कोई एक ऐसी लाइन आपको ड्रॉ करनी है जहां पर प्राइस पिछले तीन से चार, तीन चार पाँच दिन से लगातार नीचे की तरफ गिर रहा है, या फिर लगातार तीन चार दिन से प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है। कोई भी एक लाइन हमने डाल दी, यहाँ सिंपली एक लाइन हमने डाल दी और प्राइस पिछले चार दिन से इसी जगह से अपसाइड की तरफ जा रहा है, बार यहीं से जा रहा है, या गिर रहा है तो यहीं से गिर रहा है, बन गया आपका रेजिस्टेंस और ये हो गया सपोर्ट। कोई इसमें गणित लगाने की जरूरत नहीं है।
आपको पॉइंट ऑफ एक्शन आपका मिल गया ना, ये वाला। आप इसी पीओआई के पास से आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो, कोई आपको मैथमेटिक्स लगाने की जरूरत नहीं, कोई इंडिकेटर लगाने की जरूरत नहीं, किसी तरह का कोई कैलकुलेशन नहीं करना। यहाँ पर देखिए क्या है, हिंडाल्को का ये पॉइंट हमने मार्क कर ली, दो लाइन से थोड़ा सा बफर हम दे देते हैं। आप ये मिल गया ना रेजिस्टेंस। जिस दिन हिंडाल्को हमारे इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देगा, प्राइस में अप साइड के पाँच परसेंट का मूवमेंट श्योर है, हिंडाल्को अप साइड की तरफ निकल जाएगा। ये रेजिस्टेंस ड्रॉ करने में कोई मेहनत लगी, एकदम बिगनिंग लेवल पर है, आपको कुछ नहीं आता तो आप इस तरह से लेवल्स ड्रॉ करो। और वैसे एडवांस पर आओगे तो पिछले कितने ही वीडियोस हमने अपलोड किए हैं सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल को ड्रॉ करने के, तो आप उस लेवल पर जाकर के एक, एक अच्छे लेवल पर अपना एक एरिया मार्क कर लोगे। सर दर्द होता है, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं समझ में आती है, कैंडल्स को कैंडल से कैसे रीड करनी नहीं समझ में आता है, नेकेड आइज के थ्रू ये एरिया मार्क करो। आवरली टाइम फ्रेम पर मार्क करने का, आवरली टाइम फ्रेम पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने का सिस्टम बताया है, उसको पकड़ लो, उससे ईजी उससे सिंपल तो कुछ भी नहीं है। इसी को हम लोग आवरली टाइम फ्रेम पर लें। आप देखो कि यहाँ पर क्या हुआ है, ये देख रहे हो आप, ये सबसे सिंपल टेक्निक होती है। जैसे ही प्राइस आपका ये वाला एरिया ब्रेक करके अपसाइड की तरफ जाएगा, हिंडाल्को के अंदर फाइव परसेंट का मूवमेंट। अब एक चीज़ और देखिए, अभी जो बात हमने आपको बताई थी फोर फोर फाइव, यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा है। पास्ट में देखिए फोर फोर फाइव के पास में क्या हुआ है, इस जगह से मार्केट कितनी बार नीचे की तरफ गिरी है, फोर फोर फाइव, और फोर फोर फाइव क्रॉस करने के बाद फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ, और अगेन अभी फोर फोर फाइव के नीचे ट्रेड कर रही है। तो ये इंटरेस्ट्स होते हैं, ओपन इंटरेस्ट। जब जब प्राइस हमारा फोर फोर फाइव के पास में आ रहा है ना, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस लिए जा रहे हैं, यहीं से प्राइस के अंदर अप या फिर डाउन साइड के मूवमेंट्स तय हो। दूसरा ले लीजिए आप, हिंद, हिंदुस्तान पेट्रोलियम है, इसके अंदर एरिया मार्क कर लो आप। जैसे कि एक स्टेप और आगे बढ़े, आप देखिए कि ये ब्लैक वाली कैंडल हमने मार्क कर, इस ब्लैक वाली कैंडल का आप हाई मार्क कर लो। क्या हो रहा है इसके अंदर, इस ब्लैक वाली कैंडल से बाहर प्राइस नहीं निकल पा रहा है, लो की तरफ आया बट क्लोजिंग इसने अंदर ही की है, और वापस से आज के सेशन में क्लोजिंग हो गई है बाहर। ये ब्लैक वाली कैंडल आपकी रेजिस्टेंस बन जाती है, यही ब्लैक वाली कैंडल आप देख लेना कल के सेशन में इसके अंदर भी बहुत हद तक चांस हमको ऐसा लग रहा है कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम अपसाइड की तरफ निकल जाएगा। वन परसेंट का मूवमेंट हो सकता है two six zero point four five से। इससे सिंपल कुछ हो सकता है, कुछ भी इससे नहीं आता है ना, कुछ बिल्कुल फ्रेश हो, इस तरह से मार्किंग करो, बहुत बहुत फ़ायदा आपको हो जाएगा इससे। बिल्कुल नेकेड आईसीआईसीआई बैंक है, अब देखिए ना कितना सिंपल है। ये ब्लैक, ये वाली जो अपनी कैंडल है, जब से इसके अंदर से रिजेक्शंस आए हैं, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ नहीं निकल पाया है। इसी जगह से प्राइस हमारा रेजिस्टेंस लाइन नाइन फोर थ्री के पास में है। नेकेड कुछ नहीं करना है, कोई एक ऐसा पॉइंट देख लो जहां से मार्केट हमारी गिरी है, तीन बार, दो बार मत देखना, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार अगर गिर रही ना तो वहाँ से देखो उसको, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार किसी एक जगह से प्राइस हमारा गिर रहा है या अपसाइड की तरफ जा रहा है, वही रेजिस्टेंस हो जाता है। वेट करना है, जस्ट आपको वेट करना है कि प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है, अब यहाँ कहीं ट्रेड करा, करने तो करने तो हमें मतलब नहीं है, वापस से जैसे ही प्राइस यहाँ पर आएगा आप तैयार हो जाओ, कर लो भाई। लेकिन अब कहो कि कहीं पर भी मार्केट मिल रही है, किसी भी जगह से आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना तो फिर आप करते रहो। जैसे ऑप्शंस में तो यही होता है ना कि एक चार्ट बन गया निफ्टी या बैंक निफ्टी का, हमें रोज़ ट्रेड करना है, करो आप रोज़ ट्रेड, वो मिलेगा ही नहीं। ज़्यादातर आप देखोगे कि आप लॉस में ही जाओगे। प्रोफेशनली अगर काम करना है ना तो आपको चार्ट्स ऐसे देखने पड़ेंगे जो कि अपने ट्रेडेबल लेवल से ट्रेडेबल पॉइंट्स पर हों। लेकिन जब तक खुद सेटिस्फाई नहीं हो जाएंगे, खुद अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं, नहीं आ जाएगा, तब तक हम हाथ नहीं लगाएंगे उसमें। और यहाँ क्या होता है, छः महीने साल भर हुआ है किसी को है, प्रॉफिट, प्रॉफिटेबल नहीं भी है, गए वो डेरिवेटिव्स में चले गए। डेरिवेटिव्स तो शुरुआत ही डेरिवेटिव से कर रहे हैं हम, तो शायद ज़्यादा बोल रहे हैं कि आप छः महीने या साल भर के बाद काम करने के बाद में आप डेरिवेटिव्स में जा रहे हो, आते ही डेरिवेटिव्स में काम करके हैं सीधे। करीब सात आठ साल हो चुके हैं हमको काम करते हुए, बट अभी हम ऐसा नहीं कि कर नहीं सकते, लेकिन अंदर से वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। तो जब हमें लगेगा हम डेरिवेटिव से स्टार्ट कर देंगे, और जब डेरिवेटिव स्टार्ट करेंगे तो वो भी सारी चीज़ें आपको हम क्लियर करेंगे। कुल मिलाकर के कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है, जब तक, जब तक एक्सपर्ट ना हो जाओ तब तक फील्ड्स को क्रॉस ना करो। आई होप कि काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। जो भी सिस्टम हम आपको बोल रहे हैं, बता रहे हैं, समझा रहे हैं, ऐसा नहीं कि दो या तीन दिन में बस हम आए, हमने देखा और आपको बता दिए। ये सालों का, सालों की, सालों का एक्सपीरियंस है हमारा, तब जा कर के कुछ बता रहे हैं हम आपको। आज के वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। और कोई भी स्टॉक मंडे को, मंडे के सेशंस में मिलेंगे एंड कोशिश करेंगे संडे तक या सैटरडे को आप लोगों को एक अच्छा सा एजुकेटेड एजुकेशनल वीडियो हम शेयर करें। इसमें कुछ, कुछ ऐसी चीज़ होंगी जो कि आपके ट्रेड में आपके, आप, आपको हेल्प कर जाएंगे। Okay, so thanks, good bye and we'll meet again.